आप सभी को मेरा नमस्कार। आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि बहुत ही स्वस्थ होंगे और जहां भी है वहां पर मज़े कर रहे होंगे। मैं आपको बता दूं कि आज के चैप्टर में हम बात करने वाले हैं क्लास फोर्थ में ईवीएस के चैप्टर ट्वेल्व की, यानी कक्षा चार में पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत आने वाले पाठ बारह की। क्या है इसका नाम? कैसे कैसे बदले घर। तो चलिए शुरू करते हैं आज के चैप्टर को। सबसे पहले मैं पढ़ता हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा। क्या लिखा है पहले पैराग्राफ में? पहले पैराग्राफ में लिखा हुआ है कि मैं हूँ चेतन दास। ठीक है ना? देखिए मैं हाईलाइट करता हूँ। मैं हूँ चेतन दास। सालों पहले मैं तुम्हारे जैसे छोटे-छोटे बच्चों को पढ़ाता था। आजकल अपने बीते हुए दिनों के बारे में लिखता हूँ। आज मैं तुम्हें अपने बारे में बताता हूँ। अच्छा, एक बात बताइए, आपने अक्सर उन लोगों के बारे में तो सुना ही होगा जो कि पाठ वगैरह लिखते हैं, कविताएं लिखते हैं। आप तो जानते हैं ना कि जो लोग पाठ लिखते हैं उन्हें कहा जाता है लेखक, है ना? अंग्रेज़ी में कहें तो राइटर। और जो लोग कविताएं यानी पोएम लिखते हैं उन्हें कहा जाता है कवि यानी पोएट, ठीक है ना? तो ऐसे ही चेतन दास कह रहे हैं कि सालों पहले वो छोटे-छोटे बच्चों को पढ़ाया करते थे, यानी अब वो काफ़ी एजेड है। और अब वह क्या करते हैं? आजकल वे उनके बीते हुए दिनों के बारे में लिखा करते हैं, यानी ये भी लेखक हैं। तो आज वो हमें उनके बारे में बताने वाले हैं। तो चलिए सुनते हैं उनसे उनकी कहानी कि वो क्या उनके बारे में बताने वाले हैं। शीर्षक उन्होंने दिया है एक बड़ा बदलाव, यानी एक बड़ा चेंज। आपको तो पता है हम सभी के जीवन में हर दिन बदलाव होते रहते हैं, है ना? रोज़ नए नए बदलाव। लेकिन कुछ बदलाव काफ़ी बड़े होते हैं जो हमारा जीवन बदल देते हैं, है ना? तो चलिए जानते हैं कौन सा बड़ा बदलाव चेतन दास के जीवन में आया जिसका वो जिक्र हमसे कर रहे हैं। बात तब की है जब मैं नौ वर्ष का था। मैं मतलब चेतन दास। समझो लगभग आठ साल पहले। उस समय हम डेरा गाजी खान में रहते थे। अब वह जगह पाकिस्तान में है।
आ सॉरी मैंने आठ पढ़ दिया, ये साठ लिखा है, यानी सिक्सटी ईयर्स पहले की बात है। तो चेतन दास कह रहे हैं कि बात तब की है जब मैं नौ वर्ष का था। अच्छा एक बात बताइए, जब वो अभी नौ वर्ष, जब वो नौ वर्ष के थे और ये बात आज से साठ साल पुरानी है, यानी अभी चेतन दास कितने साल के होंगे? सिक्सटी नाइन, है ना, यानी उनहत्तर साल के। तो चेतन दास कह रहे हैं कि उस समय उन्हें डेरा गाजी खान में वे रहते थे और अब वह जगह पाकिस्तान में है। आसपास बहुत गड़बड़ हो रही थी। कैसी गड़बड़? पर उस समय मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया था। बस बाबा ने बताया कि हमें अपना गांव छोड़कर दूसरी जगह जाना है। मुझे अपना घर, अपना गांव छोड़ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था। वहीं तो थे मेरे सारे दोस्त, मैं, बाबा, अम्मा, मेरे तीन छोटे भाई बहन और आसपास के बहुत सारे लोग रेलगाड़ी में बैठकर दिल्ली आ गए। अच्छा एक बात बताइए, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपने अपना घर बदला हो? लोग बातें करते थे कि हमारा देश दो हिस्सों में बट गया है, भारत और पाकिस्तान। भारत में रहने वाले बहुत सारे लोग भी पाकिस्तान चले गए थे। हम कुछ दिन कैंप में रहे। कैंप एक बड़े से मैदान में बड़े बड़े तंबू लगाकर बना हुआ था। अब बारी आती है अगली शीर्षक की, अगले टॉपिक की, जो है एक नई शुरुआत। एक दिन बाबा ने बताया कि हमें सोहना गांव में ज़मीन मिली है, अब हम वहीं अपना घर बनाएंगे। मैं बहुत खुश था। बाबा और अम्मा ने मिलकर घर बनाया। हम बच्चे भी वह कहाँ पीछे रहने वाले थे। बाबा ने पास ही से ही मिट्टी खोदी। हमने परात भर कर भर भर कर माँ को पकड़ाई। गुड़िया ने अम्मा के साथ मिलकर उसमें भूसा मिलाया। बाबा ने दीवारें बनाई। हम आस-पास के घरों से गोबर ले आए। अम्मा ने उस मिट्टी में उसे मिलाया और ज़मीन पर लिपाई की, बिल्कुल वैसे ही जैसे वे पुराने घर में करती थी। अम्मा कहती थी कि इससे मिट्टी में कीड़ा नहीं लगता। ठीक है, तो आपको ये समझ में आया होगा कि गोबर की लिपाई क्यों की जाती है। इसके बाद है, बस अब छत बनानी रहती थी। बाबा ने लकड़ी के फट्टे जोड़ जोड़ कर एक फ्रेम बनाया और उसे चारों दीवारों पर टिका दिया। लकड़ी को दीमक न लग जाए इसके लिए नीम और कीकर की लकड़ियाँ इस फ्रेम पर बिछा दी। अम्मा ने पुरानी बोरियां इस पर बिछाकर मिट्टी से लेप कर दिया। आसपास के ज़्यादातर सभी घर ऐसे ही बने थे, पर मुझे अपना घर सबसे अच्छा लगता था। वह बिल्कुल हमारे पुराने घर के जैसा जो था।
मुझे उम्मीद है कि आपको चेतन दास की सारी बातें समझ में आ रही होगी। कैसे वह एक जगह से दूसरी जगह गया, फिर कैसे उसके परिवार को क्या मिला। वहाँ पर चेतन दास जी के परिवार को सोहना गांव में एक ज़मीन मिली। उन्होंने वहाँ पर मिल करके आपस में घर बनाया। कैसे कैसे घर बनाया है ना। माँ ने मिट्टी खोदी और परात में भर भर कर उस मिट्टी को बाबा तक कौन पहुँचाता था? चेतन दास और उनकी बहन, है ना। और फिर धीरे धीरे करके उनका पूरा घर बन गया, जो कि उनके पुराने घर की तरह ही था। अब है पता करो और लिखो। तो भाई हमें क्या पता करना है और क्या लिखना है? अभी जो हमने पढ़ा है उसके आधार पर कुछ जानकारी है जो हमें इकट्ठी करनी है और हमें यहाँ पर लिखना है। पर आप चिंता मत कीजिए, मैं आपको पूरी पूरी जानकारी अभी बताने वाला हूँ। यहाँ लिखा है कि अपने घर में दादा दादी या उनकी उम्र के किसी बड़े व्यक्ति से पता करो कि जब वे आठ से नौ वर्ष के थे तब सबसे पहले वे किस जगह शहर में रहते थे। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने पूछा था अपने दादाजी से कि जब वे आठ या नौ साल के थे तब वे किस जगह या शहर में रहते थे। तो मेरे दादाजी ने बताया कि उनका महाराष्ट्र में एक घर था, वे वहाँ रहा करते थे। ठीक है ना। तो ऐसे ही आपको भी आपके दादा दादी या किसी बड़े से पूछना है और वो भी आपको उनके बारे में बताएंगे। फिर आगे लिखा है उनका घर किन किन चीज़ों से बना था। तो उनका घर बना था मिट्टी, घास फूस, बांस, लकड़ी, इन सब चीज़ों से मिलकर बना था। फिर आगे लिखा है क्या उनके घर के अंदर टॉयलेट था? अगर नहीं तो कहाँ बना था? देखिए ये वाले प्रश्न में लिखा है। तो मैं आपको बता दूं कि उनके घर के अंदर ना टॉयलेट नहीं था। वे टॉयलेट के लिए दूर खेतों में अथवा घने पेड़ों के पास जाया करते थे। फिर अगला प्रश्न है उनके घर में खाना कहाँ बनता था? तो मैं आपको बता दूं कि अलग रसोई घर था जहाँ पर खाना बनता था। फिर लिखा है चेतन दास का घर बनाने में मिट्टी का भरपूर इस्तेमाल हुआ। क्यों? तो मैं आपको बता दूं कि मिट्टी के घर में ना गर्मियों में वो घर ठंडा रहता है और ठंड में मिट्टी जो है उसे गर्म रखती है। ठीक है। फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं और अब हम पढ़ते हैं मकान में बदलाव। ठीक है।
समय बहुत जल्दी बीत गया। मेरी पढ़ाई पूरी हो गई और नौकरी भी लग गई। अम्मा बाबा चाहते थे कि मैं शादी कर लूँ। सोचा शादी से पहले घर की थोड़ी मरम्मत करवा ले, एक कमरा और डलवा ले। शहर में सीमेंट का बहुत चलन था। कहते थे इससे मकान में बहुत मजबूती रहती है। मैंने बाबा और अम्मा की सलाह से नए कमरे की छत लोहे और सीमेंट से पक्की बनवाई। बाजार में तब कच्ची ईंटें भी मिलती थी। कमरे की दीवारें हमने इन ईंटों से बनवा ली। इससे यह फ़ायदा हुआ कि इन्हें हर हफ्ते लीपना नहीं पड़ता था। साल में एक बार इन दीवारों की चूने से पुताई कर लेते थे। हमने आंगन में छोटी सी पक्की रसोई भी बनवाई। उसमें एक तरफ मिट्टी का चूल्हा बना था और दूसरी तरफ बर्तन रखने की जगह थी। फिर मेरी शादी हो गई। मेरी पत्नी सुमन इसी घर में दुल्हन बनकर आई थी। वह रसोई में नीचे बैठकर रोटियां पकाती और पूरा परिवार चटाई पर बैठकर एक साथ खाना खाता। सच, वे दिन भी क्या दिन थे। गांव के लोग तब टॉयलेट के लिए खेतों में जाते थे। कुछ लोगों ने इसके लिए घर में ही इंतज़ाम किया हुआ था। हमने भी वैसा ही किया। पिछवाड़े में कच्ची ईंटें लगाकर एक छोटा सा टॉयलेट बनवा लिया। चेतन दास बताते हैं कि टॉयलेट की सफाई और मलमूत्र उठाने के लिए बस्ती से लोग आते थे। जो टॉयलेट जो लोग टॉयलेट का उपयोग करते थे वे ही उसे साफ क्यों नहीं करते थे? इस पर चर्चा करो। तो देखो, मैं आपको बताता हूँ। उच्च वर्ग के लोग टॉयलेट साफ उस समय नहीं करते थे। यह काम समाज के निम्न वर्ग के द्वारा उस समय किया जाता था। फिर आगे प्रश्न है, क्या तुम्हारे घर में टॉयलेट है? उसे कौन साफ करता है? तो मैं बता देता हूँ कि हमारे घर में टॉयलेट है और उसकी सफाई हम लोग स्वयं करते हैं। फिर आगे है और भी बदलाव। पढ़ते हैं क्या क्या है। मेरे दो बेटे और एक बेटी उसी घर में पैदा हुए। समय कैसे बीतता गया पता ही नहीं चला। बच्चों की पढ़ाई पूरी हो गई। पंद्रह साल पहले हमने बेटी सिमी की शादी पलवल में कर दी। जब राजू की शादी की बात चली तो सभी को लगा कि नई दुल्हन के आने से पहले पूरे घर को पक्का करा लें। तब हमारे गांव में पक्की ईंटों का चलन शुरू हुआ हो चुका था। इसीलिए दीवारें पक्की ईंटों से बनवाई और छत पर लेंटर डलवा लिया। फर्श भी मार्बल के दाने और सीमेंट से पक्का बनवा लिया। टॉयलेट में भी ऐसा ही इंतज़ाम करा दिया कि मलमूत्र पाइपों से बाहर निकल जाए। रसोई घर पहले से बड़ा करवाया। राजू की बहू अब बैठकर मिट्टी के चूल्हे पर नहीं बल्कि खड़े होकर गैस स्टोव पर खाना बनाती है।
फिर आगे है नई नई चीज़ें। अच्छा, एक बात बताइए, आपके घर में खाना कैसे बनाया जाता है, बैठकर या खड़े होकर? मेरे छोटे बेटे मोन्टू की जब नौकरी लगी तो वह दिल्ली जाकर बस गया। अब उसका पूरा परिवार दिल्ली में ही रहता है। मैं और सुमन कभी मोन्टू के पास दिल्ली में रहते हैं तो कभी राजू के पास सोहना में। मैं सोहना से जब दिल्ली जाता हूँ तो रास्ते में गुरुग्राम शहर पड़ता है। मेरे देखते ही देखते इतने सालों में यहाँ कितनी सारी बड़ी बड़ी इमारतें बन गई हैं और वे भी कितनी ऊंची ऊंची। कुछ साल पहले राजू ने दोबारा टॉयलेट बनवाया। उसने बाथरूम में रंगीन टाइलें भी लगवा ली। नहाने की जगह पर फिजूल इतना पैसा खर्च किया। मैं अब सत्तर वर्ष का हूँ। इतने सालों में मैंने अपने घर में ही कितने बदलाव देखे हैं। पता नहीं मेरे पोता पोती बड़े होकर कहाँ रहना चाहेंगे और कैसा होगा उनका घर। पता नहीं डेरा गाजी खान में अब कैसे मकान होंगे। मेरे सभी दोस्त भी कहाँ होंगे। चलिए, प्रश्न है आगे बहुत ही इंटरेस्टिंग। तुम्हारा अपना मकान किन किन चीज़ों से मिल करके बना है? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। सीमेंट, रेत, ईंट, टाइल्स, लकड़ी, शीशा तथा लोहे की छड़ें, इन सबसे मिलकर के बना है मेरा अपना मकान। फिर है कि पता करो तुम्हारे दोस्त तुम्हारे दोस्त का मकान किन किन चीज़ों से बना है और दोनों में क्या कोई अंतर है, तो उसे लिखो। तो मैं आपको बताऊं, मेरा एक दोस्त है, उसका घर सीमेंट, रेत, पत्थर, ईंट, मार्बल, लोहे की छड़, लकड़ी आदि से बना हुआ है। उसके घर का फर्श मार्बल का बना हुआ है। दोनों के घर लगभग एक ही तरह के बने हैं, मेरा भी और मेरे दोस्त का भी। आगे है, तुम्हारे अनुसार चेतन दास जी के पोता पोती बड़े होकर कैसे मकान में रहेंगे? तो मुझे लगता है कि चेतन दास जी के पोते बड़े होकर सीमेंट से बने पक्के मकान में ही रहेंगे। अब आगे आ गया है एक बहुत ही मज़ेदार प्रश्न। प्रश्न है, तुम बड़े होकर कहाँ और कैसे मकान में रहना पसंद करोगे? तो मैं आपको बताता हूँ, मैं बड़ा होकर अपने गांव में बसना चाहूँगा। मैं पक्के मकान में रहना पसंद करूँगा। आपका अपना जवाब आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके बताना, ठीक है ना? आगे है, तुमने अपने दादा दादी या उनकी उम्र के किसी बड़े व्यक्ति के बचपन के समय मकान बनाने में इस्तेमाल हुई चीज़ें लिखी थी। क्या उनमें से कुछ चीज़ें तुम्हारा घर बनाने में भी इस्तेमाल हुई है? और अगर हुई है तो वो कौन-कौन सी है? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ मेरा उत्तर।
मेरे दादा दादी या उनकी उम्र के किसी बड़े व्यक्ति के बचपन के समय मकान बनने में इस्तेमाल यानी उपयोग में लाई हुई चीज़ें बची थी। वह थी कुछ लकड़ी जो मेरे समय में बने घर उसमें इस्तेमाल हुई। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ लिखा है, चित्र को देखो, इनमें से कुछ लोगों को इनके काम के अनुसार खास नाम से बुलाया जाता है। जैसे लकड़ी का काम करने वाले को कहते हैं क्या? बढ़ई। तुम्हारे यहाँ लकड़ी का काम करने वाले को क्या कहते हैं? तो मैं आपको बताता हूँ, हमारे यहाँ भी लकड़ी का काम करने वालों को बढ़ई ही कहा जाता है। कई लोग इनको कारपेंटर भी कहते हैं, जो कि बढ़ई का अंग्रेज़ी नाम है। इसके बाद लिखा है, चित्र को देखकर तालिका में लिखो लोग क्या-क्या काम कर रहे हैं, वे किन-किन औजारों का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो चलिए मैं अभी आपके सामने तालिका में लिख देता हूँ, इसमें क्या बड़ी बात है, आप भी चाहें तो लिख सकते हैं। मुझे इस चित्र में कितनी सारी चीज़ें दिखाई दे रही है। काम की बात करूँ तो मुझे मकान बनाते हुए लोग दिखाई दे रहे हैं, है ना। इसके अलावा बिजली का काम हो रहा है, पाइप का काम हो रहा है, औजारों का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। फावड़ा, तसला, सीढ़ी, हथौड़ी, बिजली के तार, पेचकस, पाइप, कटर और भी बहुत सारी चीज़ें। किस नाम से बुलाया जाता है तो इसमें है बेलदार, मजदूर, बिल्ली वाला और प्लम्बर, ये सारी चीज़ें। तो चलिए मैं एक क्रम में आपको यहाँ पर लिख कर बताता हूँ। मैं यहाँ पर मकान बनाना जो है उसको दो बार लिखने वाला हूँ। आप कहेंगे ऐसा क्यों? तो मैं बता दूँ क्योंकि यहाँ पर दो अलग-अलग औजारों का उपयोग किया जा रहा है मकान बनाने के लिए। मकान बनाना, अब इनमें जो अलग-अलग औजार हैं उनको मैं लिखता हूँ, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले मैं लिखूँगा मैं फावड़ा, ठीक है, इसका उपयोग किया जा रहा है। फिर तसला, इसका भी उपयोग किया जा रहा है। और फिर सीढ़ी, ये आप अपने चित्र में देख सकते हैं किताब में। दूसरे वाले में भी मैं लिखूंगा, इसमें उपयोग किया जा रहा है हथौड़ी का, ठीक है ना। और किस नाम से इन्हें बुलाया जाता है काम करने वालों को, तो मैं आपको बता दूं कि फावड़ा, तसला, सीढ़ी, ये सब का जो उपयोग करते हैं इन्हें कहा जाता है बेलदार, ठीक है। और हथौड़ी का उपयोग करने वाला ये जो है ये इन्हें कहा जाता है, हम कहते हैं मजदूर, ठीक है। इसके अलावा बिजली का काम भी हो रहा है, ठीक है ना। और इस बिजली के काम में उपयोग में जिन चीज़ों को लाया जा रहा है वो क्या है, बिजली के तार और पेचकस।
ठीक है, जो इसको कर रहा है उसे कहा जा रहा है बिजली वाला। ठीक है, इसके बाद में अगला काम जो मुझे चित्र में दिखाई दे रहा है, हाँ, वो है पाइप का काम। ठीक है ना, पाइप का काम। और औजार जो मुझे दिख रहे हैं वो कौन-कौन से हैं? वो है पाइप एवं कटर। ठीक है ना। और यहाँ पर किस नाम से बुलाया जाता है इन्हें, तो वो है नाम प्लम्बर। ठीक है ना। मुझे उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आई होगी। अब आगे लिखा है क्या, उसे पढ़ते हैं। क्या तुम अपने आसपास ऐसे लोगों को जानते हो जो ऐसे कामों से जुड़े हैं? उनसे बात करके उनके काम के बारे में जानो, इसके बारे में अपने दोस्तों से चर्चा करो। फिर लिखा है, अपनी अध्यापिका या घर वालों के साथ किसी ऐसी जगह जाओ जहां कोई बिल्डिंग बन रही हो, वहां काम कर रहे लोगों से बात करो और इन प्रश्नों के उत्तर पता करके लिखो। अब ये प्रश्न कौन-कौन से हैं? ये प्रश्न है, वहाँ क्या बन रहा है? हमें सबसे पहले ये लिखना है कि वहाँ पर क्या बन रहा है। ठीक है ना। तो मैं आपको बताता हूँ कि वहाँ पर क्या बन रहा है। मैंने एक जगह पता किया था, वहाँ पर मकान बन रहा है। मैं अपना उत्तर लिख रहा हूँ, आप अपना उत्तर लिख सकते हैं। ठीक है ना। तो इसके उत्तर में मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ कि वहाँ मकान बन रहा है। ठीक है। इसके बाद में लिखा है वहाँ कितने लोग काम कर रहे हैं। तो मैं आपको उत्तर लिख के बताता हूँ। वहाँ लगभग बीस लोग काम कर रहे, एक मिनट, हैं। ठीक है। मेरे अक्षर थोड़े ठीक नहीं हैं, लेकिन आप बहुत अच्छे अक्षर में लिखिएगा। फिर है, वे क्या-क्या काम कर रहे हैं? तो मैं आपको बताऊं, कुछ लोग बालू यानी रेत और सीमेंट को मिला रहे हैं। कुछ लोग उस मिश्रण को मिलाकर दूसरे मजदूर के पास में ले जा रहे हैं। वे मजदूर मिश्रण की मदद से ईंटों की दीवार खड़ी कर रहे हैं। बढ़ई लकड़ी काटकर खिड़की का फ्रेम तैयार कर रहे हैं। फिर इसके बाद में अगले प्रश्न में लिखा है, वहाँ कितनी औरतें और कितने आदमी हैं? तो मैं आपको बता दूं कि वहाँ पर मैंने देखा है ग्यारह औरतें और नौ आदमी काम कर रहे हैं। फिर अगले प्रश्न में लिखा है आगे कि क्या वहाँ पर बच्चे भी काम कर, बच्चे भी थे, क्या वे भी काम कर रहे हैं? तो मैं आपको बता दूं कि नहीं, वहाँ पर बच्चे काम नहीं कर रहे थे। फिर लिखा है, काम कर रहे लोगों को रोज़ कितने रुपए मिलते हैं, किन्हीं तीन लोगों से पूछो। तो मैंने तीन लोगों से पूछा था, एक मिस्त्री जी से, बढ़ई से और एक मज़दूर से। तो मिस्त्री ने बताया कि उसे रोज़ सात सौ रुपये मिलते हैं, बढ़ई को रोज़ छः सौ रुपये मिलते हैं और मज़दूर को मिलते हैं चार सौ रुपये। ठीक है। फिर लिखा है, काम कर रहे लोग कहाँ रहते हैं? तो मैं आपको बता दूं कि काम कर रहे लोग कुछ दूरी पर तंबू बनाकर उसमें रहते हैं, मैंने देखा है। इसके बाद है, जो बिल्डिंग बन रही है उसे बनाने में क्या-क्या चीज़ें इस्तेमाल हो रही हैं। तो मैं आपको बता दूं कि सीमेंट, बालू, लोहे की छड़ें, कंक्रीट, लकड़ी, प्लास्टिक आदि ये सब इस्तेमाल हो रहा है। फिर है कि पूरी बिल्डिंग में बनने में अंदाज से कितने ट्रक ईंटें और कितनी सीमेंट की बोरियां लगेगी। तो मैंने पता किया था, तीन ट्रक ईंटें और पचास बोरी सीमेंट की बोरियां लगी। फिर आगे है, बिल्डिंग बनाने का सामान किन किन वाहनों में भरकर आता है, ट्रक, रेहड़ी या किसी और तरह से, उसकी सूची बनानी है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, ट्रक है, ट्रैक्टर है, रेहड़ी है, ये सब चीज़ें। फिर लिखा है इनकी कीमत पता करो, एक बोरी सीमेंट, तो मैं आपको बता दूं तीन सौ रुपये, एक मिनट, तीन सौ रुपये। फिर है एक पक्की ईंट, तो एक रुपये। फिर है एक बड़ा ट्रक रेत, तो ये चार हज़ार रुपये। ठीक है। इसके बाद लिखा है कि अपनी मर्ज़ी से कुछ और प्रश्न पूछकर उनके उत्तर लिखो। तो प्रश्न ऐसे भी पूछे जा सकते हैं कि एक बोरी सीमेंट में आ, कितनी बालू मिलाई जाती है। तो जैसे एक बोरी सीमेंट में चार बोरी बालू यानी रेत मिलाई जाती है। फिर लिख एक और पूछ सकते हैं कि मकान बनाने में लोहे की छड़ का प्रयोग क्यों होता है। उत्तर में लिखा जा सकता है कि लोहे की छड़ का प्रयोग मकान को मजबूत बनाने के लिए होता है। ठीक है ना। इसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ लिखा है कि साठ सालों में चेतन दास का मकान बनाने में जिन जिन चीज़ों का इस्तेमाल हुआ उन्हें सही क्रम में हमें यहाँ पर लिखना है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ, बहुत ही सरलता से लिख करके, इसमें कोई कठिन काम नहीं है। ठीक है, थोड़ा सा मैं इसे जूम कर लेता हूँ ताकि मैं जो लिख रहा हूँ आप उसे देख पाएँ। ठीक है, क्रम से लिखना है। तो सबसे पहले जैसे मैं लिखता हूँ मिट्टी, है ना, कीचड़ या मिट्टी, आप ऐसा लिखेंगे। फिर बांस, इसके बाद में पुआल, हम क्रम से लिख रहे हैं, फिर रस्सी, ठीक है। इसके बाद में अगर यहाँ देखें तो हम लिख सकते हैं लकड़ी, दूसरी बार में बांस, पुआल की जगह एल्यूमिनियम, फिर एल्यूमिनियम के बाद नट बोल्ट रस्सी की जगह, ठीक है। तीसरे नंबर पर आते हैं, यहाँ लिखेंगे सबसे पहले सीमेंट, फिर रेत, फिर लकड़ी फर्नीचर वगैरह में, फिर लोहे की छड़। यहाँ पर लिख देते हैं सीमेंट, फिर रेत, और रेत के ही साथ लोहे की छड़ और संगमरमर और प्लास्टिक, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आया होगा। अब हम आते हैं अगले स्तर पर इस अध्याय के, जहाँ पर क्या लिखा है। यहाँ पर लिखा है आओ घर बनाएं। कक्षा के बच्चे तीन चार समूह में बट जाइए और हर समूह अलग-अलग तरह के मकान का मॉडल बनाए। तुम इन चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हो। मिट्टी, लकड़ी, कपड़ों के टुकड़े, जूते के डिब्बे, रंगीन कागज़, माचिस की डिब्बी और रंग, सभी घरों को एक साथ रखकर एक बस्ती भी बनाई जा सकती है। मुझे उम्मीद है कि आपको ज़रूर समझ में आया होगा ये चैप्टर और ये वीडियो, है ना। तो फिर देरी किस बात की, मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप ज़रूर एक काम कीजिए कि इस प्यारे से चैप्टर के प्यारे से वीडियो को अभी शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को और समझ पाएँ इस जानकारी को। और आपसे मेरी फिर जल्दी से मुलाकात होने वाली है, कहाँ पर? अगले वीडियो में, अगले चैप्टर के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।